Hello and welcome back everyone, आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम रिव्यू करें टाटा डब्ल्यूपीएल का मैच नंबर 10 जो कि गुजरात जायंट्स और दिल्ली कैपिटल वुमेन्स के बीच में खेला जाने वाला है। मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा और मैच में जो है आपको क्या कुछ चीज़ें काम आने वाली हैं और फैंटेसी टीम हमारी क्या होगी इस मैच के लिए, तो सारी चीज़ें आपको वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप करे और एट the end अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किया नहीं है आप लोगों ने, मेरे को पता है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं, रिकॉर्ड्स की बात करते हैं। रिकॉर्ड्स क्या चल रहे हैं वेन्यू पे, जो रिसेंट तीन मैचेस खेले गए हैं उनमें मैं आपको एक पैटर्न बताना चाहता हूँ जो बेसिकली मेरे को जो यहाँ पे पता, मतलब मैंने नोटिस किया है वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। चेज काफ़ी अच्छी तरीके से हो सकता है। जो दिल्ली और यहाँ पे आरसीबी वाला मैच था वो मैच इग्नोर कर दो, अब बाकी आप जो भी मैचेस इससे पहले भी जो ट्वेंटी एट और ट्वेंटी सेवन वाले मैचेस भी हैं उनको भी अगर उठा के आप देखते हो तब आपको पता चल जाएगा कि जो मैचेस हो रखे हैं, सॉरी यहाँ पे जो है मार्च वाला था, ये रिसेंट मैच जो है वो फरवरी का नहीं है, ये मार्च का मैच है, तो थोड़ा यहाँ पे टाइपिंग में एरर हो गया है। टू मार्च का जो ये अभी रिसेंट में मैच खेला गया है आरसीबी और मुंबई के बीच में, इस मैच में काफी आसानी से चेज हुआ। सोलह ओवर के अंदर अंदर जो है एक सौ तीस प्लस का टोटल चेज हो गया। पेसर्स को छह विकेट मिले, स्पिनर्स को तीन विकेट मिले। और उससे पहले जो फर्स्ट मार्च को खेला गया था मैच, उसमें वन फोर्टी टू बनाया था गुजरात ने और यूपी ने उसको चेज कर लिया और पेसर्स को दो विकेट मिले, स्पिनर्स को छह विकेट मिले। और जो ट्वेंटी नाइन्थ को मैच हुआ था वहां पे देखो दिल्ली ने जो है वन नाइन्टी फोर बनाया और आरसीबी ने वन सिक्सटी नाइन बनाया। काफी क्लोज, मतलब कह सकते हो एफर्ट तो लगाया था आरसीबी के ने प्लेयर्स ने, लेकिन ज्यादा कुछ वहां पे नहीं हो पाया। पेसर्स ने काफी बढ़िया सेकंड इनिंग में विकेट्स निकाले, नौ विकेट कुल मिला के अगर देखो तो दोनों इनिंग मिला के नौ विकेट पेसर्स को और चार विकेट स्पिनर्स को मिले। ये तीन मैचेस रिसेंट जो है वो आए हैं। और जो एवरेज है, पहला जो मैच इस वेन्यू पे हुआ था ना, जो दिल्ली और मुंबई के बीच में हुआ था ओपनिंग डब्ल्यूपीएल का मैच, उस मैच में जो एवरेज था इस वेन्यू पे दोनों इनिंग मिला के वो वन ट्वेंटी फाइव के अराउंड था, हंड्रेड फिफ्टीन, सॉरी हंड्रेड फिफ्टीन के अराउंड था और अभी बढ़ के ये एवरेज वन फोर्टी थ्री तक पहुंचा है। तो आप इससे अंदाजा लगाओ जो एवरेज है, जो वेन्यू पे रन्स बन रहे हैं वो काफी कंसिस्टेंटली और काफी हाई स्कोरिंग मैचेस हो रहे हैं। तो डेफिनेटली बैटर्स बहुत ज्यादा क्रूशल होने वाले हैं और बैटिंग ऑलराउंडर्स आपके लिए बहुत ज्यादा क्रूशल होंगे। भले वो दो ओवर बॉलिंग कराए या एक ओवर बॉलिंग कराए, लेकिन बैटर्स को मैं ज्यादा प्रेफर करूंगा या बैटिंग ऑलराउंडर्स को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन में आपको रिकमेंड करूंगा। फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग में जो डिफरेंस है वो लास्ट दस मैचेस का आप यहाँ पे देख सकते हो। चेज आसानी से हो सकता है, वन फिफ्टी टू का पहला इनिंग में एवरेज है, सेकंड इनिंग में वन फिफ्टी वन का, यानी चेज आराम से हो सकता है, मुश्किल नहीं है। एवरेज फोर्स और सिक्सेस ये सब कुछ भी कॉमन है, ज्यादा कुछ नहीं। लेकिन जो डिफरेंस जो आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पे विकेट्स में। पहला इनिंग में पेसर्स को बिल्कुल विकेट नहीं मिल रहे, सारे के सारे विकेट उनके सेकंड इनिंग में मिल रहे हैं लास्ट दस मैचेस में, including men's and women's matches. ये आपको डेटा दिख रहा है। स्पिनर्स को भी सेकंड इनिंग में ज्यादा सक्सेस मिली है, लेकिन पहला इनिंग में उनका प्रेजेंस काफी हद तक अभी भी है। तो पहला इनिंग में भी और सेकंड इनिंग में भी आप चाहो तो स्पिन ऐड कर सकते हो। मैं ज्यादा प्रेफर करूंगा पेसर्स आप अपने सेकंड इनिंग के लिए लेना, वो आपके लिए ज्यादा बेहतर हो सकता है।
स्टैट्स की बात करते हैं, यहाँ पे हेड टू हेड मैचेस कितने हुए हैं, दो मैचेस खेले गए हैं, दोनों टीम्स ने एक एक जीते हैं और दोनों टीम्स में अगर आप यहाँ पे एक जो कॉमन चीज़ है वो देखो तो दोनों टीम की बैटिंग बहुत अच्छी मेरे को लगती है, दोनों टीम की बैटिंग अच्छी है, आगे चल मैं आपको बताऊंगा अभी। इस मैच में पर्टिकुलरली मेरे को लगता है दिल्ली का जो है विनिंग चांसेस ज्यादा है। लास्ट मैच में इन्होंने 190 प्लस का टोटल बनाया, उससे पहले भी जो मैच है वहां पे चेस कर लिया था आसानी से, तो दिल्ली का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है, तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है उसके बेसिस पे मैं यहाँ पे इनको जरूर जो है फेवरेट इस मैच में क्लियरली मान के चलूंगा। गुजरात रिसेंट पांचों मैचेस अपने हार के आ रहा है, तो थोड़ा यहाँ पे उनकी हालत अभी खराब रहने वाली है। तो ये जो है रिसेंट इनका फॉर्म दिख रहा है दोनों टीम्स का। पॉइंट्स टेबल क्या कह रहा है, पॉइंट्स टेबल अभी तो अगर आप देखो तो गुजरात सबसे नीचे है, उन्होंने तीन मैचेस खेले हैं, तीनों के तीन तीनों मैचेस उन्होंने हारे। दिल्ली कैपिटल्स ने जो है वो तीन मैचेस खेले हैं, दो जीते एक मैच हारा है, और वो एमआई के अगेंस्ट में जो मैच हारा था वही था, और ये रिसेंट का जो यहाँ पे इनका पॉइंट्स टेबल है। और मेरे को लगता है यहाँ पे दिल्ली और आरसीबी एंड एमआई ये तीन तीन जो टीम्स हैं वो मोस्ट लाइकली क्वालिफाई करेंगी। यूपी का भी मेरे को थोड़ा बहुत डाउटफुल है, यूपी और आरसीबी में कोई ये क्वालिफाई करेगा, लेकिन स्टिल मेरे को लगता है आरसीबी कर सकती है, बाकी हो सकता है यूपी भी कर जाए, लेकिन ज़्यादा कंफर्टेबल अभी दिल्ली को भी नहीं होना है, क्योंकि दिल्ली अगर हार जाती है इस मैच को तो फिर इनके भी जो है चांसेस बढ़, मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा खराब हो जाएंगे, वरना देखा जाए तो रन रेट इनका काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, पूरे टेबल में सबसे बेहतर रन रेट इन्हीं का देखने को मिल रहा है। प्रोबेबल इलेवन गुजरात जायंट्स की ओर से क्या होगी, लॉरा वोल्फोर्ट के साथ लास्ट मैच में ओपन किया था, ये मेरे को लगता है काफी डिसेंट एक अच्छा ऑप्शन था, क्योंकि इन्होंने अपनी पूरी बैटिंग को स्ट्रेंथ किया है। बॉलिंग में सिर्फ कैथरीन ब्राइस एक बॉलर है जो इन्होंने अपना जो है फॉरेन स्लॉट में डाला हुआ है, बाकी तीन इन्होंने प्रॉपर बैटर को जो है बैटर्स खिलाए हैं। लॉरा वोल्फोर्ट उनमें से एक है, बेथ मूनी उनमें से एक है, left hand right hand combination काफी अच्छा ओपनिंग कर रहे हैं। हरलीन डियोल वन डाउन पे खेल रही हैं और मेरे को लगता है इनको वन डाउन पे खिलाते रहना चाहिए। लास्ट दो मैचेस में कुछ खास इनको पे बैक नहीं मिला है जब से वन डाउन खिला रहे हैं, लेकिन मेरे को लगता है आगे चल के जरूर मिलेगा, तो इनको वन डाउन पे बनाए रखना इंपॉर्टेंट है। फीबी लिचफील्ड को चार नंबर पे रखा है, ये मेरे को लगता है थोड़ा बहुत यहाँ पे मे बी मिस हैंडलिंग हुई है, इसको थोड़ा ऊपर खिलाना चाहिए, तीन पे खिला दे, हरलीन डियोल को चार पे रखे तब भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फीबी लिचफील्ड को थोड़ा ऊपर खिलाना इंपॉर्टेंट है। आ, लेकिन देखो ये एक और चीज़ यहाँ पे मैं आपको समझाना चाहता हूँ, एक यहाँ पे टिडबिट है, क्या है कि हरलीन डियोल अगर लॉरा वोल्फोर्ट हो जा, आउट हो जाती हैं तो वैसे सिनेरियो में हरलीन डियोल बैटिंग करने वन डाउन पे आएंगी, अगर बेथ मूनी आउट हो जाती है तो हो सकता है फीबी लिचफील्ड आ जाए, ध्यान रखना ये चीज़ का, क्योंकि लेफ्ट हैंडर को लेफ्ट हैंडर का मतलब यहाँ पे रिप्लेस करेगा और राइट हैंडर को राइट हैंडर रिप्लेस कर सकते हैं। एश गार्डनर जो कि पांच नंबर पे खेल रही हैं, काफी एक्सेलेंट ऑलराउंडर हैं, आज के मैच में सीवीसी ऑप्शन के लिए भी बहुत अच्छी चॉइस है। दयालन हेमलता छह नंबर पे खेलेंगी, स्नेह राणा सात पे, कैथरीन ब्राइस आठ पे, और कैथरीन ब्राइस हो सकता है थोड़ा ऊपर नीचे इनका बैटिंग ऑर्डर होता रहेगा, ये चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। राइट आर्म मीडियम फास्ट है, बॉलिंग भी कराती हैं, दो से तीन ओवर आपको बॉलिंग से भी करा के देंगी। मेघना सिंह और तनुजा कंवर एंड मन्नत कश्यप। मन्नत कश्यप को लास्ट मैच में सिर्फ एक ओवर मिला है, तो एज अ बॉलर तो मैं इनको काउंट नहीं कर रहा, हो सकता है इस मैच में वो भी ना मिले, लेकिन जो इंपॉर्टेंट बॉलर्स हैं उनका नाम बता देता हूँ। तनुजा कंवर इंपॉर्टेंट है, कैथरीन ब्राइस इंपॉर्टेंट है, एश गार्डनर इंपॉर्टेंट है, और उनके साथ साथ यहाँ पे मेघना सिंह भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो ये चार प्लेयर तो एटलीस्ट इनके पूरे चार चार ओवर डालेंगी। बाकी किसी को एक ओवर मिलेगा, किसी को दो ओवर मिलेगा, मन्नत कश्यप को लास्ट मैच में जैसे एक ओवर मिला तो वैसा हो सकता है एक ओवर मिल जाए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको गुजरात जायंट्स की ओर से देखने को मिलेंगी। दिल्ली कैपिटल्स की ओर से प्रॉबल इलेवन की बात करें तो मेग लैनिंग ओपन करेंगे शेफाली वर्मा के साथ। लास्ट मैच में शेफाली ने बहुत अच्छी इनिंग खेली थी, लेकिन मेग लैनिंग जल्दी आउट हो गई थी और वो मेरे को लगता है कहीं ना कहीं टीम को कॉस्ट किया था। और इनके रन्स बनाना और इनका फॉर्म में आना बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको जो है चलना पड़ेगा और इनको काफ़ी लंबे रन्स बनाने पड़ेंगे। ऑल्दो एलिस कैप्सी अच्छे फॉर्म में चल रही हैं तो मैं डेफिनेटली मान के चलता हूं कि आज के मैच में सीवीसी ऑप्शन के लिए अच्छी कंटेंडर है। अगर आप बनाना चाहते हैं तो सीवीसी ऑप्शन में ट्राई भी कर सकते हैं। जेमिमा रॉड्रिगेस अच्छी मतलब यहाँ पे बैटर है, मिडिल ऑर्डर बैटर है और एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है और अभी तक तो उतना ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं कर पाई है, लेकिन टीम को अगर लीड करना है, मतलब टीम को आगे अगर लीड करना है तो मेरे को लगता है जमाइमा रॉड्रिगेस, मेग लैनिंग और जेस जॉनसन जैसे प्लेयर्स का चलना इंपॉर्टेंट है। जेस जॉनसन लास्ट मैच में बैटिंग से उतना ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन बॉलिंग से मेरे को लगता है इंपॉर्टेंट आज के मैच में होने वाली है। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स इनकी आज के मैच में बहुत ज़्यादा क्रूशल होगी। आगे राइट हैंडर्स थोड़े ज़्यादा हैं तो मेरे को लगता है इनका left hand left arm orthodox important होगा। और इनका और राधा यादव में से मेरे को कहूँगा कि दोनों को अगर रखना है टीम में तो दोनों को रखो, अगर नहीं तो एटलीस्ट एक अपनी टीम में रखो। जेस जॉनसन को मैं ज़्यादा प्रीफर करूंगा। अगर आप ग्रैंड लीग में बनाना चाहते हो तो सीवीसी ऑप्शन भी बना सकते हो। मार्जिन कैप आपकी सबसे safe captain vice captain option है, क्योंकि पांच नंबर पे बैटिंग और एश गार्डनर के साथ साथ इनको अगर आप पेयर में कैप्टन वाइस कैप्टन बनाते हो तब तो दोनों टीम के पांच नंबर के बैटर और ऑलराउंडर्स कवर हो जाएंगे। थोड़ा पेसर्स ज़्यादा यहाँ पे सेकंड इनिंग में अच्छा करते हैं, तो अगर सेकंड इनिंग में दिल्ली कैपिटल्स बॉलिंग कर रही है तो मार्जिन कैप आप कैप्टन बना के भी चल सकते हो और एश गार्डनर वाइस कैप्टन बना सकते हो वैसे सिनेरियो में। अरुंधति रेड्डी सात नंबर पे बैटिंग करेंगी और साथ साथ बॉलिंग जो है पूरे चार ओवर करा के दे सकती हैं। पावर प्ले और डेथ में भी डालती हैं, तो इंपॉर्टेंट फेजेस में डालेंगी तो जरूर जो है इनको आप मिस मत करना। मिन्नू मनी, तानिया भाटिया और राधा यादव, शिखा पांडे, ये इनकी टेल है। और शिखा पांडे जो है यहाँ पे प्रॉपर बॉलर के तौर पे खेलेंगी, राधा यादव पूरे चार ओवर डालेंगी, तो ये दो बॉलर इनके हो गए। मिन्नू मनी और तानिया भाटिया का ज़्यादा काम नहीं रहेगा, तो ये दो आप प्लेयर को इग्नोर कर सकते हो। इंपॉर्टेंट प्लेयर स्मॉल लीग में आप कह सकते हो मेग लैनिंग आप लेना है तो ले सकते हो, इंपॉर्टेंट रहेंगे अगेन। लास्ट मैच में इवन दो उन्होंने परफॉर्म नहीं किया, लेकिन स्टिल मैं रिकमेंड करूंगा। शेफाली वर्मा, एलिस कैप्सी और मार्जिन कैप और जेस जॉनसन, और उनके साथ अगर आप अरुंधति रेड्डी ऐड करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। राधा यादव आप देख लेना, अगर आप मैनेज कर पाओ तो राधा यादव भी ऐड कर सकते हो, लेकिन सेवन फोर वाले कॉम्बिनेशन में आप राधा यादव नहीं ले पाओगे अगर ऊपर आपने मेग लैनिंग ले रखा है। अगर आप मेग लैनिंग छोड़ रहे हो तो वैसे में आप राधा यादव अपनी टीम में ऐड कर सकते हो। गिव अवे की बात करते हैं। गिव अवे एज यूजुअल आप लोगों के लिए होने वाला है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाइए टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन करना। पहले तो सब्सक्राइब यहाँ पे करो यूट्यूब पे, और साथ साथ लाइक करना है वीडियो को और शेयर करना है दोस्तों के साथ, और टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लो, वहाँ पे विनर्स मिलेंगे और दस विनर्स सेलेक्ट करेंगे, पाँच सौ हर विनर को, एक एक विनर को मिलने वाला है। तो हर वीडियो में गिव अवे रहता है, तो पहले तो लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और उसके बाद जाके आपको कमेंट करना है। कोई भी कमेंट कर दो आप, जो भी यहाँ पे अच्छा सा आपको कमेंट करना है कमेंट कर सकते हो, आप जितना कमेंट करना चाहते हो कर सकते हो। और दस विनर्स को, लकी विनर्स को पिक करा जाएगा रैंडमली और उनको जो यहाँ पे गिव अवे मिल जाएगा।
अभी बात करते हैं यहाँ पे मेरी टीम जो ड्राफ्ट मैंने किया हुआ है गुजरात जायंट्स और दिल्ली कैपिटल्स के मैच के लिए। बेथ मूनी को विकेट कीपर सेक्शन से रखा है क्योंकि तानिया भाटिया उतना कुछ अच्छा ऑप्शन नहीं है। बैटिंग सेक्शन से मैंने मेग लैनिंग, शेफाली वर्मा दोनों ओपनर्स को रखा है। लॉरा वॉल्फर्ट और फीबी लिचफील्ड तीन यहाँ पे वो ओपनर और साथ में चार नंबर का बैटर को रखा है। हरलिन डियोल अगर आप लेना चाहते हो तो मेग लैनिंग की जगह हरलिन डियोल आप अपनी टीम में ऐड कर सकते हो। ये जो यहाँ पे दस एक वाला कॉम्बिनेशन है, फ्लेक्सिबल प्लेटफॉर्म जहाँ पे आपको सिर्फ एक या दो बॉलर भी लेके आप जा सकते हो, वैसे में ही ये आपका कॉम्बिनेशन चलेगा। वरना जैसे मैं बोला मेग लैनिंग की जगह आप एक एक्स्ट्रा बॉलर उठा सकते हो अपनी टीम से। टीम में अगर आप सेवन थ्री वाला कॉम्बिनेशन खेल रहे हो जहाँ पे आपको तीन बॉलर मिनिमम रखने ही पड़ते हैं, तो वैसे में आप मेग लैनिंग ड्रॉप करो और यहाँ बॉलिंग सेक्शन से आप अगर कुछ और प्लेयर उठाना चाहते हो तो वो यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन से प्लेयर्स उठा सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे मैरिजन कैप को रखा है और उनको कैप्टन किया है, एश गार्डनर को वाइस कैप्टन किया है। इसमें देखूंगा जो भी सेकंड इनिंग बॉलिंग कर रहा है उसको कैप्टन करूंगा, जो फर्स्ट इनिंग बॉलिंग कर रहा है उसको वाइस कैप्टन कर दूंगा। कैथरीन ब्राइस और एलिस कैप्सी को भी मैंने अपनी टीम में रखा हुआ है। तनुजा कन्वर और अरुंधति रेड्डी, ये दो प्लेयर मैंने अपनी टीम से बॉलिंग सेक्शन से रखे हैं। फिलहाल ये मेरी टीम है। फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप पहुंच सकते हो। और वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना और चैनल पे जो भी लोग न्यू विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब करके जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑल पे प्रेस कर लेना। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। Until then tata bye bye, take care.